Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. तो आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class 11 English की बुक 2 का भी आखिरी chapter the tale of melon city. तो ये जो चैप्टर है उसके ऑथर है विक्रम सेठ जी, और इस, अ, चैप्टर को पढ़ के आपको बहुत ही ज़्यादा हंसी आने वाली है। एंड यहाँ पे जो है हमारे को क्या मैसेज दिया गया है वो मैं अब आपको by the end of chapter पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो यहाँ इसमें क्या होने वाला है, एक राजा है और उन राजा ने क्या ऑर्डर दिया अपने यहाँ पे कि उन्हें मेन रोड के ऊपर एक आर्क बनवाना है। आर्क क्या होता है, यानी कि, अ, दो पिलर्स है और उसके बीच में ऐसे एक सर्कुलर सा एक दरवाजा टाइप आप समझ सकते हो, ऐसे फोटो में देख लो, दिस इज आर्क। ये उन्होंने बनाने को कहा, क्यों कहा, सो दैट वो वहाँ पे अपनी जो प्रजा है उनको कुछ अनाउंसमेंट कर सके, वो वहाँ पे प्रजा होगी और ये ऊपर यहाँ पे आर्क पे आके ये उनको अनाउंसमेंट वगैरह करेंगे, ठीक है। आर्क बनाने का ये ऑर्डर देते हैं, सब लोग आर्क बढ़िया सा बना देते हैं। अब जिस दिन जो है हमारे राजा जी जाते हैं यहाँ पे आर्क के ऊपर स्पेक्टेटर्स को यानी कि ऑडियंस को जो है भाषण वगैरह देने के लिए, तो उस दिन जैसे ही आर्क को एंटर करते हैं तो आर्क जो है उसकी जो छत थी वो काफ़ी नीची थी, उससे क्या होता है इनका जो राजा जी का जो ताज होता है वो टच होता है और ताज नीचे गिर जाता है, ठीक है। तो उनको गुस्सा आता है। वैसे जो ये राजा है बहुत जस्ट है, यानी कि जस्टिस करने वाले हैं, यानी कि न्याय पसंद है, कोई भी बात हो ये प्रॉपर न्याय करते हैं और प्लेसिड हैं, बिल्कुल समझदार हमारे राजा हैं ये। बट कभी-कभी इनका न्याय करने का तरीका ऐसा हो जाता है that it goes too far. तो आप यहाँ पे देखोगे कि जब वो क्राउन गिर जाता है तो ये आगे उस क्या करते हैं, एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं। In this city of which I sing there was just a and placid king. तो यहाँ पे स्टार्टिंग लाइन में विक्रम सेठ जी क्या कहते हैं, in the city which I sing, यानी कि जिस सिटी के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, देयर वॉज अ जस्ट, एक जस्ट यानी कि जस्टिस करने वाला, और प्लेसिड किंग था। प्लेसिड मतलब होता है इवन टेम्पर्ड, ठीक है, यानी कि ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाएगा उनको, नहीं, अपने टेम्पर वाले एक किंग थे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। The king proclaimed an ark should be made. Proclaim होता है अनाउंस करना, किंग अनाउंस करते हैं एक आर्क बनना चाहिए। आर्क मैंने आपको बता दिया, gate structure with circular wall, ठीक है, ऐसे सर्कुलर हो वो ऊपर से, ठीक है। कंस्ट्रक्टेड दैट ट्रायम्फली, यानी कि बढ़िया सा एक आर्क जो है वो बना देना चाहिए। और बनाना क्यों है वो, it would span the major thoroughfare, ठीक है। स्पैन मतलब होता है पास करना, मैंने वर्ड मीनिंग भी लिख दिए हैं, और स्पेशली जो पिन कमेंट है वहाँ पे भी मैंने सारे वर्ड मीनिंग्स जो है पिन कर दिए, वहाँ से भी देख सकते हो, क्योंकि यहाँ राइटिंग आपको दिख नहीं रही होगी। तो उन्होंने क्या कहा, एक आर्क बनाना है that would span the thoroughfare. Thoroughfare मतलब क्या है, मेन रोड, ठीक है। To edify the spectators there, किस लिए बनाना है, एडिफाई मतलब होता है एनलाइटन, एनलाइटन करने के लिए स्पेक्टेटर, स्पेक्टेटर मतलब ऑडियंस, उनकी प्रजा को। अब यहाँ एनलाइटन करने से मतलब उनका ये है कि वो वहाँ पे आर्क पे जाएंगे, गेटवे पे, वहाँ अपनी प्रजा से बात करेंगे, उन्हें कुछ भाषण देंगे, उन्हें एनलाइटन करेंगे, ठीक है। यहाँ तक हमें समझ में आ गया कि उन्होंने ऑर्डर दे दिया आर्क बनाने की। आगे बढ़ते हैं। The workman build and build the thing, workman गए और उन्होंने आर्क बना दिया। They do they did so since he was the king. उन्होंने ऐसा क्यों आर्क क्यों बनाया, क्योंकि ऑब्वियसली किंग ने कहा था। The king rode down the thoroughfare to edify the spectators. अब किंग जी क्या करते हैं, अपने राइड करके जाते हैं अपने घोड़े पे, थरोफेयर पे यानी कि उस मेन रोड पे, अपने जो सारे के सारे स्पेक्टेटर्स हैं उनको भाषण देने के लिए, उन्हें एनलाइटन करने के लिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
Under the ark he lost his crown. The ark was built too low. A frown appeared upon his placid face. अब एकदम से क्या होता है कि जैसे ही वो आर्क के अंदर जाते हैं उनका ताज सर का नीचे गिर जाता है, क्योंकि आर्क काफ़ी नीचे बना होता है। उसी समय उनके फेस पे एक फ्राउन यानी कि वो थोड़े सैड टाइप हो जाते हैं। उनके प्लेसिड फेस पे दिख रहा था कि उनका मूड ऑफ हो गया है। The king said this is disgrace, the chief of builders will be hanged. अब जब उनको दिखता है अरे मेरा क्या हो गया, ये तो गलत हुआ है मेरे साथ, तो वो कहते हैं दिस इज डिसग्रेस। डिसग्रेस मतलब डिसरिस्पेक्टफुल है ये मेरे लिए और क्राउन के लिए कि ऐसे मेरा ताज सर से नीचे गिर गया है। The chief of builders will be hanged. और गुस्से में क्या कहते हैं कि जो चीफ था बिल्डर का जिन्होंने आर्क बनाया उसको फांसी की सजा में अनाउंस करता हूँ। The rope and the gallows were arranged. और फिर वो फांसी के लिए जो रोप होती है और जो गैलोज, जो प्रॉपर प्रोसीजर होगा, जो भी इक्विपमेंट चाहिए होगी फांसी चढ़ाने के लिए, उस सबको अरेंज कर दिया जाता है। The chief of builder was led out. और चीफ ऑफ बिल्डर को लेके आया जाता है फांसी चढ़ाने के लिए। He passed the king, he gave a shout. और जैसे ही वो किंग के बराबर में से उसे फांसी ले जाने के लिए ले जाया जा रहा था, वो कहता है, चिल्ला के कहता है, ओ king, it was the workman's fault. गलती मेरी नहीं है किंग जी, गलती किसकी है? गलती है मजदूरों की, वर्कमैन की गलती है, जो लोग काम कर रहे थे एक्चुअली में उनकी गलती है, मेरी गलती नहीं है। Oh said the king and called the halt to the proceedings. Being just and placid now, he said, I must have all the workmen hanged instead. तो अब भैया ये किंग कहता है हॉल्ट करने को, रोकने को पूरी सेरेमनी को, और कहता है कि भाई वर्कमैन की गलती है तो वर्कमैन को ही हम हैंग करेंगे, ठीक है। The workman look surprised and said, O king, you do not realise the bricks were made of wrong size. अब वर्कमैन क्या कहते हैं, सर हमारी गलती नहीं है, ब्रिक्स जो है वो गलत बनी थी, मेसन जो है उन्होंने ब्रिक गलत साइज की बनाई थी, हमारी गलती नहीं है। Summon the mason said the king. King कहता है मेजन्स को, यानी कि जिन्होंने बनाई थी ब्रिक, उन्हें बुला कर लाओ। The mason stood there quivering. Masons वहाँ पे बहुत ही डरते हुए, क्विवरिंग मतलब डर रहे थे, दे वर, uh, uh, आप कह सकते हो शिवरिंग विद फियर, वो वहाँ पे खड़े थे। It was the architect, they said, the architect was summoned. फिर वो कहते हैं भाई हम नहीं थे सर, हमारी गलती नहीं थी, आर्किटेक्ट की गलती थी, तो आर्किटेक्ट को बुला के लाया जाता है, ठीक है। Well architect said his majesty. अब आर्किटेक्ट आगे कहता है his majesty, I do ordain that you shall be hanged. मैं ये कहता हूँ कि आपको फांसी होनी चाहिए। तो भाई आर्किटेक्ट आगे क्या कह रहा है कि सर जी आपको फांसी होनी चाहिए, किंग आपको फांसी होनी चाहिए, ठीक है। अब वो कैसा क्यों कहता है, अब आप देखो, said the architect, O king you have forgotten one small thing. और फिर कहता है कि ओ किंग आप एक छोटी सी बात भूल गए हो, सर आप एक छोटी सी बात भूल गए हो, you made certain amendments to the plan when I showed them to you. आपने जो प्लान था, जो आर्क बनाने का, आर्किटेक्ट का क्या काम है, ब्लू प्रिंट प्लान वगैरह रेडी करने, तो जो मैंने आपको प्लान बनाया था तो आपने ही उसमें कुछ चेंजेस, अमेंडमेंट्स वाले होते चेंजेस कराए थे, यानी कि वो किंग के ऊपर गलती डाल रहा है कि आपने कुछ चेंजेस कराए थे इस वजह से आर्क जो है वो छोटा बनाए, ठीक है। The plans when then I showed to you, ठीक है, जब मैंने आपको वो दिखाए थे।
The king heard this. अब किंग ने जब इसे ये बात सुनी, द किंग वॉज रेड, ठीक है, तो किंग बिल्कुल रेड हो चुका था, यानी कि किंग बहुत डर गया, भाई अब क्या करूँ क्या ना करूँ। In fact he nearly lost his head, but being just and placid king he said this is a tricky thing. तो वो बिल्कुल उन्हें समझ में नहीं आता क्या किया जाए क्या ना किया जाए, बट जैसे कि वो एक जस्ट और प्लेसिड किंग है कि न्याय करने वाले किंग है, वो कहते हैं अरे ये तो बहुत ट्रिकी मामला हो गया, यानी कि अब तो बड़ी गड़बड़ सी बात हो गई है, अब क्या किया जाए, सोचता है किंग, ठीक है। फिर कहता है आई नीड सम काउंसिल, मुझे काउंसिल यानी कि मुझे कोई एडवाइस वाले की ज़रूरत है जो मुझे आके एडवाइस दे। Bring to me the wisest man in the country, मेरे पास लेकर आओ इस कंट्री का, हमारे पूरे किंगडम का सबसे समझदार आदमी, ठीक है। The wisest man was found and brought, nay carried to the royal court. Nay मतलब होता है नहीं, ठीक है। तो फिर वाइजेस्ट मैन को, सबसे समझदार आदमी को उनके किंगडम के ढूंढा जाता है और उसको लेकर आया जाता है रॉयल कोर्ट में। इनफैक्ट लेकर नहीं आया जाता, उसे कैरी करके यानी कि उसे उठाकर लाया जाता है। अब ऐसा क्यों है वो आप समझ जाओ। He could not walk and could not see, क्योंकि वो बहुत बूढ़ा था, उसको नहीं दिखता था, नहीं वो चल पाता था। So old and therefore wise was he, वो इतना बूढ़ा था ना इसलिए लोगों को लगा कि वो ओल्ड है, कि भाई बूढ़ा है ना तो मतलब कि वो समझदार होगा, ठीक है। तो वो उसको लेकर आ जाते हैं। But in quivering voice he said the culprit must be punished, ठीक है। फिर वो अपनी ट्रेम्बलिंग वॉइस के अंदर, यानी कि उसकी वॉइस भी काँप रही थी, इतना बूढ़ा है, चल भी नहीं पा रहा था, दिख भी नहीं रहा था, कहता है कि कल्प्रिट यानी कि जिसकी गलती है उसे पनिशमेंट जरूर मिलनी चाहिए। Truly the arch it was that banged the crown off and it must be hanged. और कहता है कि कल्प्रिट कौन है, वो आर्क है, वो जो गेटवे है वो उसकी गलती है, उसने ही तो क्राउन को जो है टच करा और नीचे गिरा दिया, तो उसकी गलती है, उसको हैंग करना चाहिए, ठीक है। तो to the scaffold the arch was let, platform होता है स्कैफोल्ड मतलब वुडन प्लेटफॉर्म, तो जहाँ पे फांसी लगनी थी उस वुडन प्लेटफॉर्म पे आर्क को रख दिया जाता है। When suddenly a councillor said how can we hang so shamefully was touched your head your majesty. अब जैसे ही वो आर्क रख दिया जाता है प्लेटफॉर्म के ऊपर, वो गेट रख दिया प्लेटफॉर्म के ऊपर, भैया सो इम्प्रैक्टिकल बात कि गेट को फांसी चढ़ाएँगे ये, तो इतने में ही एक काउंसलर कहता है, उनके मंत्रीगण के अंदर से एक मंत्री कहता है sir how can we be so shameful, हम इतनी शर्मनाक चीज़ कैसे कर सकते हैं कि ये जो आर्क है इसने तो आपकी एक रॉयल ताज को छुआ था, तो जिस चीज़ ने रॉयल ताज को छुआ है हम उसे कैसे जो है किस तरीके से हम उसको हैंग कर सकते हैं, ठीक है। True mused the king, by now the crowd restless was muttering aloud. अब ये बात सुन के कि हाँ भाई इस आर्क ने तो मेरे ताज को छुआ है, किंग भी म्यूज, म्यूज करते हैं मतलब क्या सोच में पड़ जाते हैं। और इतने में ही वहाँ की जो क्राउड थी वो चीख चिल्ला रही थी, वहाँ बहुत बातें चल रही थी, क्योंकि लोगों को चाहिए था भाई किसी को तो फांसी लगनी चाहिए, क्योंकि फांसी लगना जरूरी है, दुश्मन को जो हमारा कल्प्रिट है, जो विक्टिम जिसने गलती की है उसको फांसी जरूर लगनी चाहिए, ठीक है। The king perceived their mood and trembled. अब किंग को समझ में आ गया भैया ये प्रजा के जो मूड है वो काफ़ी चेंज हो रहा है, अब गुस्सा विद्रोह कर सकती है अब मेरी प्रजा की, मैं सही इंसान को फांसी नहीं चढ़ा रहा हूँ, तो इसलिए वो डर जाता है। And said to all those who were assembled, और फिर किंग वहाँ पे जितने भी लोग होते हैं उन्हें कहता है let us postpone consideration of finer points like guilt, the nation wants a hanging, hanged must be someone and that immediately. तो कहते हैं अच्छा छोड़ो जो ये गिल्ट की बात है ना, मैटर की हम ये ढूंढे कि किसकी गलती थी, ये देखो आप यहाँ पे let us postpone consideration of finer points like, postpone कर देते हैं उस चीज़ को कि हम ढूंढ रहे हैं कि असली में गिल्ट यानी कि असली में गलती किसकी थी, किसकी वजह से जो आया छोटा बना है, उस बात को छोड़ देते हैं। नेशन वांट्स अ हैंगिंग, जो प्रजा वो चाहती है किसी को फांसी लगे तो हैंग्ड मस्ट बी समन, किसी एक को भी फांसी हम लगा देते हैं। The noose was set up somewhat high, तो फांसी का फंदा कुछ ऊंचाई पे लगाया जाता है। Each man was measured by and by, हर आदमी आता है और उसको मेजर करा जाता है। But only one man was so tall he fitted, बस एक ही मैन इतना टॉल था कि वो फिट हुआ। One man that was all, सिर्फ एक ही आदमी था जो उस फंदे में फिट आया। ही वॉज द किंग, और वो कौन था? किंग ही था, राजा खुद था। His majesty was therefore hang by royal decree, और फाइनली मैजेस्टी राजा को फांसी दे दी जाती है बाय रॉयल डिक्री, यानी कि रॉयल ऑर्डर के साथ, राजा की मर्जी के साथ उसको फांसी दे दी जाती है, क्योंकि उसी ने तो ये ऑर्डर दिया जिसके हेड पे पहुंचेगा फंदा उसको फांसी, तो उसको फांसी मिल जाती है। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। Thank God found someone, said the minister, for if instead we had not the unruly town might well have turn against the crown.
Yes, we
तो वो कहते हैं थैंक गॉड, अगर हम ऐसा नहीं करते तो ये प्रजा हमारा विद्रोह करने लगती। ठीक है, फिर वो कहते हैं long live the king, the minister said, कहते हैं राजा अमर रहे, राजा अमर रहे। कहते कौन कहते हैं? मिनिस्टर, राजा अमर रहे, लॉन्ग लिव द किंग, फिर से कहते हैं, फिर कहते हैं द किंग इज डेड, बट अब राजा नहीं रहे क्योंकि उन्हें समझ में आ जाता है अब तो उनके पास राजा है ही नहीं। तो फिर they pondered the dilemma, then being practical minded man sent out the herald to proclaim in his former majesty's name. अब वो क्या करते हैं, सोचते हैं कि भाई अब क्या करा जाए, राजा तो है नहीं, तो एक प्रैक्टिकल माइंडेड मैन, क्योंकि वो एक प्रैक्टिकल माइंडेड है, भाई राजा के बिना कैसे उनका पूरा किंगडम चलेगा, तो वो जो उनके हेरल्ड्स होते हैं, यानी कि जो उनके मैसेंजर्स होते हैं ना, मैसेंजर जो, अ, घोड़े पे जाके इधर उधर जो है अनाउंसमेंट करते हैं, उनको जाके कहते हैं कि अनाउंसमेंट करो हमारे मैजेस्टी के नाम में, फॉर्मर मैजेस्टी जो किंग मर गया उनके नाम पे एक अनाउंसमेंट करो। The next to pass the city gate will choose the ruler of our state as is our custom. कि भाई अब क्या होगा, जो भी सिटी गेट को पार करके जाएगा, जो भी पहला इंसान सिटी गेट को पार करके जाएगा वो बताएगा कि नया रूलर कौन बनेगा, और यही हमारे किंगडम का कस्टम है। ठीक है, this will be enforce with due ceremony, और सेरेमनी के साथ जिस भी इंसान का वो नाम लेगा हम उसको अपना किंग बना देंगे। A man pass the city gate an idiot, अब एक आदमी पास करता है सिटी के गेट को और वो एक पागल था, इडियट था वो, उसमें समझ नहीं थी, वो पागल था बिल्कुल ही। The guards cried wait, who is to be the king, decide. तो गार्ड उसको जाके कहते हैं अरे रुको, बताओ कि किंग कौन बनना चाहिए हमारा नया। तो वो कहता है a melon, the idiot reply. तो वो कहता है एक मेलन को, तरबूज को बना दो राजा। ठीक है, वो ऐसे कहता है। This was his standard answer to all the question, he liked melons. अब ऐसा नहीं था वो चाहता था राजा जो है तरबूज बन जाए, नहीं, वो कोई भी उससे कुछ पूछे तुम्हारा नाम क्या है, तुम क्या करते हो, ये वो, कोई भी उससे कोई भी क्वेश्चन पूछे तुम कहाँ जा रहे हो, वो हर बात का नाम मेलन देता था। कुछ भी पूछो उससे वो मेलन ही कहता था क्योंकि उसे मेलन बहुत ज़्यादा पसंद थे। You are now our king, the minister said, crowning a melon. अब फिर क्या होता है, मिनिस्टर क्या करते हैं, एक मेलन को, एक तरबूज को ले जाके जो है, अ, राजा बना देते हैं, उसके सर पे ताज रख देते हैं और उसको कहते हैं you are our king now, अब आप हमारे राजा हो। देन दे लेड, लेड मतलब कैरी करके ले जाते हैं, the melon to the throne, फिर राजगद्दी के ऊपर उसको लेके जाते हैं, and reverently set it down, ठीक है, और उसको वहाँ पे रख देते हैं। तो यहाँ पे आप देखो इन्होंने किसको क्राउन कर दिया है, एक मेलन को।
यानी कि एक तरबूज को अपना राजा बना दिया है। तो यहाँ देख रहे हो आप कितनी बेवकूफ़ी चल रही है इस किंगडम के अंदर कि सब एक दूसरे के ऊपर गलतियाँ डाले जा रहे हैं। राजा को जब लगा अच्छा मेरी गलती मेरी वजह से गिरा था, तो उन्होंने किसी और पे नाम लगाना चाहा और फिर फाइनली उनको अपनी सज़ा भुगतनी पड़ी।
क्राउन मेरी वजह
और जैसे कि मैंने आपको क्या कहा, प्लेसेंट मतलब होता है इवेंट टेम्पर वाला, कि भाई जिसमें सोचो समझो। अगर क्राउन गिर गया था तो उसके लिए किसी को फांसी की सज़ा देने के लिए राजा ने कैसे एकदम से गुस्से में बोला, शायद अगर उन्होंने ऐसा ना कहा होता, वो कहते हैं अरे कोई बात नहीं, ऐसी बातें होती रहती हैं, तो आज वो जिंदा होते। अगर उन्होंने गुस्से में आके ना कहा होता कि भाई चीफ बिल्डर को जो है बुलाओ और उसको फांसी लगाई जाएगी, तो आज उन्हें खुद फांसी ना लगी होती अगर वो टेम्पर में रहते अपने तो। ठीक है, चलो आगे पढ़ते हैं अब अपनी पोएम को। सॉरी ये तो चैप्टर है। This happen years and years ago, तो ये जो चीज़ हुई थी बहुत सालों पहले हुई थी, आज नहीं हुई है। When now you ask the people, और जब हम लोगों को पूछते हैं, so your king appears to be a melon, और लोगों को पूछते हैं उस किंगडम के, अरे आपका राजा तरबूज है, how did this happen, ऐसा कैसे हो गया? They say well on account of a customary choice, अरे हमारा कस्टम है ऐसा कि हम, अ, हमारे कस्टम की चॉइस वो ऐसे वैसे नहीं कि हमने राजा के बना दिया अपने किसी तरबूज को, नहीं, हमने अपने पूरे कस्टम के हिसाब से ऐसा करा है, हमारी अपनी मर्जी थी, हमारी मर्जी कस्टम्स के हिसाब से चली है, अपने जैसे हमारी प्रथा है उस हिसाब से हमने अपना बिल्कुल ठीक फैसला लिया है। If his majesty rejoice in being a melon that's okay, तो कहते हैं अगर मैजेस्टी को पसंद है कि वो मेलन रहे तो दैट्स ओके, हमें कोई दिक्कत नहीं है उनके तरबूज होने से।
If his
With us for who are we to say what he should be as long as he leave us in peace and liberty. तो वो कहते हैं हमें कोई दिक्कत नहीं है जब तक ये राजा हमारे मेलन है, हमें तरबूज राजा से कोई दिक्कत नहीं है, जब तक वो हमें पीस में, जब तक वो हमें शांति प्रदान कर रहे हैं और जब तक वो हमें फ्रीडम दे रहे हैं, तब तक हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारे राजा लेमन है या मेलन है या कुछ भी है। The principles of laissez faire seems to be well established there. तो अब इस कंट्री के अंदर, इस किंगडम के अंदर लेजे फेयर का प्रिंसिपल वेल एस्टैब्लिश हो गया है। और लेजे फेयर मतलब मतलब बेसिकली होता है कि दखल अंदाजी ना हो रहा, जो काम जैसा हो रहा हो उसे चलते रहने दो।
लेज़े फेयर मतलब क्या होता है?
रियल मीनिंग आप यहाँ इंग्लिश में देख सकते हो। तो बेसिकली नॉन इंटरफेरेंस। तो अब यहाँ के जो लोग थे वो काफ़ी खुश थे। इसका मतलब ये है कि अब उनका किंग एक मेलन बन गया था, एक वाटरमेलन बन गया था। तो they were happy because guys, क्योंकि अब उनके काम में कोई दखल अंदाजी नहीं करता था, राजा नहीं था उनको जो है कुछ समझाने वाला और उनको इंटरफेयर करने वाला। और अब वो लोग बहुत पीस से रहते थे, शांति से रहते थे बिल्कुल, और उनके पास बहुत ज़्यादा फ्रीडम और लिबर्टी था। तो this was the tale of the melon city. हुआ क्या है भाई, बेसिकली एक राजा थे, उन्होंने बनाया एक गेट, गेट के अंदर जब जा रहे थे तो ताज गिर जाता है, गुस्से में आके कहते हैं फांसी चढ़ाएंगे। फाइनली उनके ऊपर यार नाम लग जाता है कि उनकी वजह से उनका ताज गिरता है। तो वो बहुत चालू थे, तो वो क्या कहते हैं, एक समझदार आदमी को बुलाओ, वो बताएगा किसको फांसी लगाई जाए। तो समझदार आदमी कहता है उस गेट को फांसी लगाया जाए। फिर एक आदमी कहता है कि गेट ने तो ताज को टच करा है, तो ताज तो हम गेट को फांसी नहीं लगा सकते हैं। तो राजा जी खुद कहते हैं कि तो छोड़ो ये गिल्ट विल्ट छोड़ते हैं, हम ये सोचना बंद कर देते हैं कि किसकी गलती थी। अब फांसी का फंदा जब सेट हो ही चुका है तो किसी को भी फांसी पे चढ़ा देते हैं। वो हाइट जो है फांसी के फंदे की इतनी ऊंची रखते हैं कि बहुत सारे लोग उनके प्रजा के वहाँ जाते हैं, किसी के भी उसमें वो फिट नहीं आती है, सिर्फ और सिर्फ राजा के गले में वो फिट आती है। तो फाइनली रॉयल डिग्री यानी कि राजा की मर्जी से ही उनको फांसी हो जाती है। फिर सोचा जाता है नया राजा कौन बनेगा, तो वो लोग कहते हैं कि जो भी आदमी पहली बार गेटवे के अंदर से निकल के जाएगा उनके सिटी के गेटवे से, वो बताएगा राजा कौन बनेगा। वहाँ से एक पागल निकल के चला जाता है। वो पागल कहता है मेलन, यानी कि मेलन को राजा बनाया जाए। और वैसे वो मेलन को राजा बनाने के लिए नहीं कहता, वो हर बात पे जवाब यही देता है मेलन मेलन मेलन, क्योंकि उसे मेलन खाने पसंद थे। तो फाइनली उनके राजा को एक मेलन बना दिया जाता है और इस तरीके से उनके सिटी का राजा कौन बन जाता है? मेलन, ठीक है। अब सालों साल बीत जाते हैं और जब भी लोग उस किंगडम में जाते हैं और पूछते हैं वहाँ के लोगों से, अरे तुम्हारा राजा मेलन क्यों है? तो वो कहते हैं ऐसा ही हम चाहते थे, ऐसा ही रॉयल मेजेस्टी चाहते थे। अगर हमारे मेजेस्टी यानी कि अगर हमारे किंग मेलन हो चाहते हैं तो मेलन ही सही, जब तक हम लोग पीस में हैं यानी कि हमें शांति मिल रही है और हमारे को फ्रीडम मिल रहा है, हमारे पे कोई रोक टोक नहीं है, हमें कोई दिक्कत नहीं, हमारा राजा मेलन भी है अगर तो। और इस तरीके से लेजे फेयर का प्रिंसिपल उस सिटी में लग जाता है। लेजे फेयर मतलब दखल अंदाजी नहीं होना बिल्कुल भी, लोग जो चाहे खुद से डिसाइड करके कर सकते हैं। ऐसा हो गया था उन सिटी का हाल, क्योंकि राजा तो कुछ कहता ही नहीं था। एंड इस तरीके से tale of melon city जो है वहाँ पे लेजे फेयर का प्रिंसिपल जो स्टार्ट हो जाता है और वेल एस्टैब्लिश रहता है, यानी कि बहुत बढ़िया तरीके से वहाँ पे सब कुछ चलना शुरू हो जाता है। सब लोग जो अपनी मर्जी होती है वो करते हैं, राजा कुछ नहीं कहता क्योंकि वो एक मेलन था। विद दिस ये पोएम आपकी कंप्लीट, विद दिस ये चैप्टर कंप्लीट। और यहाँ पे हमारा Class 11 English का full syllabus कंप्लीट हो गया है।
और मैं चलती।
अब अगर आपको बाकी चैप्टर्स पढ़ने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट के बना वहाँ से जाके पढ़ सकते हो। कोई क्वेरीज तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Instagram ID का लिंक गिवन है जहाँ पे notes मिलेंगे आपको। तो मैं चलती हूँ, बाय बाय, take care and best of luck.